Hello friends, welcome back in B N P law classes. इस वीडियो में मैं आपके साथ BIHAR JUDICIARY MAINS 2017 के GK पेपर को एनालिसिस करूंगी। ये पार्ट 4 है। पार्ट 1, 2, 3 आपको मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप वहाँ से वो देख सकते हैं। एंड अगर आपको मेरे वीडियोस हेल्पफुल लगते हैं तो please do subscribe to my channel. First question था, इसमें शॉर्ट नोट लिखने थे किसी 5 ऑर्गेनाइजेशन पे, ठीक है। तो इसमें से कुछ ऑर्गेनाइजेशन जो हैं वो करंट अफेयर्स का पार्ट हैं, जिनको मैं इसमें डिस्कस नहीं करूंगी because current affairs repeat नहीं होता है। सो देखते हैं पहला क्या है। पहला है Indian Council of Social Science Research. Indian Council of Social Science Research जो है वो इस्टेब्लिश हुआ था 1969 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। इसका पर्पस क्या था? To promote research in social sciences in the country, ठीक है। और जो ये ICSSR है ये ग्रांट प्रोवाइड करता है प्रोजेक्ट्स, फेलोशिप्स के लिए, इंटरनेशनल कोलैबोरेशंस के लिए, कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए, सर्वे के लिए, पब्लिकेशन के लिए, एंड ये प्रमोट करता है research in social sciences in India. Next जो है वो है defence research and development organisation, जिसे हम शॉर्ट में DRDO के नाम से जानते हैं। ये एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट विंग है ministry of defence government of India का। इसका जो विजन है वो है to empower India with cutting edge defence technology, and इसका जो मिशन है वो है to achieve self reliance in critical defence technology system, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो है नीम कोटेड यूरिया। सो जो नीम कोटेड यूरिया होता है वो urea with neem tree seed oil से कोटेड होता है, ठीक है। ये एक फर्टिलाइज़र है और ये एग्रीकल्चर स्कीम का पार्ट था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने वीट एंड पेडी को बूस्ट की ग्रोथ को बूस्ट करने के लिए is a as a fertiliser use करने को कहा था, और इसके यूज़ से जो black marketing and hoarding of urea होता है उसे काफ़ी कर्व कर लिया गया, ठीक है। एक्चुअली ये भी जो है ये करंट अफेयर्स का ही पार्ट था, but there is a possibility कि इस पर शॉर्ट नोट पूछ लिया जाए अगेन। नालंदा यूनिवर्सिटी, नालंदा यूनिवर्सिटी को हम नालंदा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये एक international and research intensive class of university है और ये लोकेटेड कहाँ है? राजगीर, बिहार में, ठीक है। और ये एक्ट ऑफ the parliament से स्टैब्लिश हुई थी और इसके फर्स्ट चांसलर जो अमर्त्य सेन थे। नेक्स्ट जो है इस क्वेश्चन में आपको जो दिए हुए पर्सनालिटीज़ हैं इनके लाइफ पार्टनर्स के नाम देने थे। तो पहला है मोहनदास करमचंद गांधी, इनकी वाइफ का नाम कस्तूरबा गांधी था। जवाहरलाल नेहरू, इनकी वाइफ का नाम कमला नेहरू था। सरदार पटेल, इनकी वाइफ का नाम Zavarbhai Patel. Lal Bahadur Shastri, Lalita Shastri, Barack Obama, Michelle Obama, Swami Ramakrishna Paramahamsa, Saradamani Mukhopadhyay and Sunil Dutt, इनकी वाइफ का नाम नरगिस। ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पॉलिटिकल पार्टीज के फाउंडर फाउंडिंग प्रेसिडेंट के नाम बताने थे। तो Indian National Congress A O Hume, Samajwadi Party Mulayam Singh Yadav. अब जो नेक्स्ट है वो है बीजेपी। सो बीजेपी में एक्चुअली बीजेपी पहले भारतीय जनसंघ था, उस वक्त पे जो प्रेस, फाउंडिंग प्रेसिडेंट थे वो थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी। देन जब ये भारतीय जनता पार्टी बना तो उस वक्त के जो प्रेसिडेंट है उनको माना जाता है, फाउंडर माना जाता है अटल बिहारी वाजपेयी एंड एल के आडवाणी। और प्रेजेंट, अभी प्रेजेंट में 2020 में जो प्रेसिडेंट हैं, प्रेसिडेंट हैं बीजेपी की वो हैं JP Nadda. DMK CN Annadurai, Janata Dal Vishwanath Pratap Singh, All India Trinamool Congress Mamata Banerjee, Bahujan Samaj Party Kanshi Ram, Telangana Rashtra Samithi K Chandrashekar Rao, Telugu Desam Party N T Rama Rao, AIADMK MG Ram Ramachandran, Jammu and Kashmir People's Democratic Party Mufti Mohammad Sayeed and Shiv Sena Bal Thackeray. Next question में दिए हुए कॉन्सेप्ट कह लें या फिर टर्म्स कह लें, इन पे आपको शॉर्ट नोट लिखना था, तो देख लेते हैं। पहला है public interest litigation. Okay, so public interest litigation वो लिटिगेशन होती हैं जिनमें लिटिगेशन फाइल होता है कोर्ट ऑफ लॉ में for the protection of public interest. अब ये जो पब्लिक इंटरेस्ट होता है वो पोल्यूशन से रिलेटेड हो सकता है, एनवायरनमेंट से, टेररिज्म से, रोड सेफ्टी, इन सबसे लेके रिलेटेड होता है। And any matter where the interest of the public at large is affected, ठीक है, can be redressed by filing public interest litigation in the court of law. Okay, and public interest litigation is not defined in any statute, ये डिफाइंड नहीं है। It has been interpreted by जजेस to consider the intent of public at large. ये uh, किसी भी स्टैट्यूट में डिफाइंड नहीं है, ये इंटरप्रेट जजेस के द्वारा इंटरप्रेट किया गया। और जो uh, हमारे chief justice P N Bhagwati थे उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था public interest litigation to Indian judicial system. Right to information, so right to information act जो है ये 2005 का है। ये इंडिया इंडियन सिटीजन्स को एक्सेस देता है, राइट देता है कि वो एक्सेस करे information about any public authority, ठीक है, और इंस्टीट्यूशन। उसमें वो इंस्टीट्यूशंस भी इंक्लूडेड हैं जो कि नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, सब्सटैंशियली फंडेड बाय गवर्नमेंट है, ठीक है। और जो मेन एम है आरटीआई का वो है to provide clarity of information to citizens of India and to contain corruption and to promote accountability in the working of every public authority. Next है आपका right of children to free and compulsory education, जिसे हम आरटीई भी के नाम से भी जानते हैं, आरटीई एक्ट। ये 2009 का एक्ट है और ये 2010 से इन्फोर्स हुआ था। ये डिस्क्राइब करता है importance of free and compulsory education of children between 4 to 16, ठीक है। और आर्टिकल 21 ए के अंडर ये आता है, ठीक है। ये जो एक्ट है ये एजुकेशन फंडामेंटल एजुकेशन को फंडामेंटल राइट बना बताता है, ठीक है। एजुकेशन किसको? Children from the age of six to fourteen को, ठीक है। और ये 25% रिजर्वेशन की भी बात करता है of children in weaker of weaker section in private school. अब नेक्स्ट है फंडामेंटल राइट। फंडामेंटल राइट आप सबको इसको पता ही होंगे क्या होते हैं। ये एक बेसिक ह्यूमन राइट्स होते हैं जो कि पार्ट थ्री ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में दिए हुए हैं, ठीक है। और ये बिना डिस्क्रिमिनेशन पे के सब पे अप्लाई होते हैं। सिक्स फंडामेंटल राइट्स हैं ब्रॉडली। फर्स्ट है right to equality, article six fourteen to six eighteen, then right to freedom article nineteen to twenty two, right against exploitation article twenty three twenty four, right to freedom of religion article twenty five से लेकर twenty eight, culture and educational right twenty eight, twenty nine and thirty, right to constitutional remedy article thirty two. Next है मैक महान लाइन, ठीक है। ये एक डिमार्केशन लाइन है between Tibetan region of China and north east region of India. इसे प्रपोज किया था British colonial administrator Henry McMahon ने और उनके ही नाम पे इसका नाम रखा गया। और कब प्रपोज किया था? शिमला कन्वेंशन के टाइम, ठीक है। सलाल डैम, ये भी करंट अफेयर्स का ही क्वेश्चन रहा होगा क्योंकि उस वक्त पे सलाल डैम 2017 में न्यूज़ में था, 2016 में न्यूज़ में था। सो, ये एक हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर स्टेशन है, run of a river hydro power project किस पे है? चेनाब रिवर, रिवर पे है और Reasi district of Indian administrator administrate Jammu and Kashmir में है, ठीक है। uh, सरदार सरोवर डैम, सरदार सरोवर डैम एक ग्रेविटी डैम है और ये किस पे है? नर्मदा रिवर पे है, नियर नावागांव, नवागाम, गुजरात इन इंडिया, ठीक है। और इसकी जो फाउंडेशन स्टोन थी इस प्रोजेक्ट की वो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखी थी 1961 में। Four states of four Indian states Gujarat, Maharashtra, Madhya Pradesh, Rajasthan receives water and electricity supply from the dam, ठीक है। और ये एक पार्ट है नर्मदा वैली प्रोजेक्ट का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें name any five of the following, इन आ, इनके बारे में बताना था कि ये कहाँ पे है, क्या है। सो देख लेते हैं। ये पहला था highly populated state in India, we all know Uttar Pradesh. Highly populated city in the world, that is Tokyo. Country with the highest per capita income in the world, Luxembourg. देखिए मैं इसमें आपको करंट बता रही हूँ, हो सकता है ये डिफर करे कि ये 2017 में क्या था, लेकिन 2020 में क्या है मैं उसको बता रही हूँ। Highly educated state in India Kerala. Largest zoo in India Arignar Anna zoological park. IT city of India Bangalore. Pink city of India Jaipur.
जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपको एक एक सेंटेंस लिखना था क्वेश्चंस जो दे रखे हैं उनके बारे में। सो, पहले है कि सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है, तो ये वोटिंग एज को कम करने से रिलेटेड है और इसमें 21 से वोटिंग एज को 18 कर दिया गया था और इसमें अमेंडमेंट कहाँ किया, किया गया था, article 326 of constitution of India में किया गया था। अब नेक्स्ट है कि किसने एड्रेस किया था United Nation Assembly first time in Hindi language, तो अटल बिहारी वाजपेयी ने first time United Nation Assembly को हिंदी लैंग्वेज में एड्रेस किया था। नेक्स्ट है where has the article 370 of Indian constitution been implemented, तो आर्टिकल 370 कहाँ इंप्लीमेंट हुआ, तो जम्मू एंड कश्मीर में। Who is the iron lady, iron lady कौन है, तो इरोम शर्मिला चानू को आयरन लेडी कहते हैं और वो एक सिविल राइट एक्टिविस्ट हैं, उनकी एक पॉलिटिकल पार्टी भी है, वो एक पोएट, पोएट हैं और वो कहाँ से है, मणिपुर से हैं। Who sign the Shimla, Shimla agreement, Shimla agreement किस किस के बीच में साइन हुआ था, तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो एंड इंदिरा गांधी, गांधी के बीच में साइन हुआ था। Who is the writer of national anthem of India, तो रविन्द्रनाथ टैगोर जो हैं वो राइटर हैं national anthem of India. To which subject article 356 of the constitution related, 356 किससे रिलेटेड है, failure of constitutional assembly in state and president rule भी जिसे हम कहते हैं उससे रिलेटेड है। Thanks for watching this video. If you find this video helpful, do subscribe to my channel and like my videos, share my videos with your friends as well, and stay tuned for the next part.